बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आइए चलिए हमारे साथ। ये देखिए हम क्या खा रहे हैं। हम खा रहे हैं जलेबी, गर्मा गर्म जलेबी, और ये है हमारी ठंडी ठंडी रबड़ी। हमारे यहाँ जलेबी और रबड़ी बहुत पसंद की जाती है और हम सुबह में हमारे यहाँ जलेबियाँ बहुत गरम गरम मिलती हैं। Bareilly की जलेबियाँ बहुत फेमस हैं। आइए आप लोग भी हमारे साथ जलेबियाँ खा लें। जलेबी का नाश्ता करने के बाद फिर हम लोग खाना बनाने की तैयारी में लग गए थे। आज हमने mutton lauki बनाई है। हमने लौकी साफ़ करके रखी। हमारे सब्ज़ी वाले भी आ गए थे। बहुत अच्छी लौकी थी, एकदम फ्रेश। तो हमने सोचा कि आज हम Mutton lauki बना लेते हैं। ये देखिए, तब हमने लौकी को साफ़ किया। लौकी साफ़ करने के बाद फिर हमने उसको कट करके रखा। फिर रोटी बनाने की तैयारी में लग गए थे हम लोग। सुबह में तो बस यही रहता है, झटपट ये करो वो करो। क्लीनिंग वगैरह हमारी हो चुकी थी, कपड़े भी हमारे धुल चुके थे, सब हो चुका था काम। बस खाना बनाने की तैयारी चल रही थी हम लोगों की। ये देखिए हम अपने खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। हमने कुकर में टमाटर, मसाले वगैरह सब जो भी डालते हैं वो डाला, ऑयल डाला। ये देखिए ऑयल डाला। ये सब डालने के बाद फिर हमने अपना कुकर लगा दिया था। सुबह में बिल्कुल टाइम ही नहीं होता है, बस घर का सारा क्लीनिंग व्लीनिंग करने के बाद खाना बनाने लग जाओ। ये देखिए हमारा मटन भी गल चुका था, इसको सिर्फ भूनना बाकी था, तो हमने इसको कुकर खोला, हम मटन भून रहे थे। जब हमारा सब ये भुन चुका फिर हमने इसमें अपनी लौकी डाल दी। बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग बनाकर देखना किसी दिन। Mutton lauki बहुत अच्छा लगता है। ये चावल के साथ खाया जाता है, रोटी भी खाते हैं, रोटी के साथ भी खाते हैं, लेकिन ये चावल से बहुत अच्छा लगता है। बहुत सी ऐसे डिशेज़ होती हैं जो चावल से बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं और हम लोग चावल ज़्यादा ही खाते हैं। हम लोगों को चावल से हर चीज़ बहुत अच्छी लगती है। आप लोग क्या खाते हैं हमें कमेंट करके बताना। आप लोग कौन-कौन सी डिश बनाते हो बताना आप लोग भी। ये देखिए हमने लौकी गलाने के लिए अपना प्रेशर लग, कुकर लगा दिया था। इतनी अच्छी, इतनी सॉफ्ट लौकी थी कि दो विसल में हमारी लौकी एकदम हलवे की तरह हो गई थी।
इस टाइम हमारे यहाँ मौसम की सब्ज़ियाँ बहुत अच्छी आ रही हैं। ये देखिए हमारा सालन भी तैयार हो रहा था। इधर हमारे चावल भी बन रहे थे, इधर हमारा सालन बन रहा था। फटाफट हम लोगों ने सालन वगैरह बनाया, खाना बनाया, फिर फ्रेश हुए, नमाज़ पढ़ी, खाना खाया। ये देखिए हमने बघार भी कर दिया अपनी लौकी में। फिर हमें थोड़ा सा काम था, थोड़ा सा कुछ सामान लेना है, तब हम लोग अभी बाज़ार के लिए निकलेंगे, मार्केट जाने के लिए। जब ये हमने बघार कर दिया था तब हमने फिर इसके ऊपर से गरम मसाला डाल दिया था। वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, कितना भी डालें आप। ये देखिए हमारा खाना रेडी हो गया था। कैसा लग रहा है हमारा Mutton lauki और चावल? हम लोगों के यहाँ ये बहुत पसंद किया जाता है। ये देखिए आप लोग इसे कैसे बनाते हैं, आप लोग मुझे बताना कि आप लोगों के यहाँ Mutton lauki कैसे बनाते हैं। ये देखिए खाना वाना खाने के बाद फ्री होने के बाद फिर हम लोग मार्केट के लिए निकल गए थे। थोड़ा सा कुछ हम लोगों को सामान लेना था तो हमने सोचा चलो आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। ये हम लोगों के यहाँ का बरेली के यहाँ का सराय खाम एरिया है। यहाँ प्लास्टिक का सामान वगैरह बहुत अच्छा मिलता है। ये देखिए ये लोहे का क्या बोलते हैं इसे और प्लास्टिक का ये सब सामान बहुत मिलता है, बहुत अच्छा मिलता है। ये देखिए ज़्यादातर लोग प्लास्टिक के सामान की शॉपिंग यहीं से ही करते हैं। फिर हम लोगों को कुछ मग वगैरह ख़रीदना थे, तब मैंने मग वगैरह देखे, ये देखिए, लेकिन मुझे कुछ जो मुझे चाहिए था वो नहीं मिला।
अच्छे थे, माशाल्लाह सभी अच्छे थे। ये ब्लैक वाला भी अच्छा लग रहा था और वो जो मैंने अभी वाइट उठाया था वो भी बहुत अच्छा था, लेकिन जो हम लोगों को चाहिए थे वो नहीं मिल पाए। ये वाइट वाले कप थे, वो मग थे, ये कप हैं। ये भी हम लोगों ने देखे, ये भी अच्छे लग रहे थे। फिर हम लोगों को कुछ थोड़ा सा सामान लेना था, वो हमने सामान लिया। अब हम लोग अपने वापस घर आ रहे हैं। इस एरिए को हमारे यहाँ Bareilly में बगिया का एरिया बोलते हैं। मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ कि फिर आप लोग कोई पूछेंगे कि आपने ये तो बताया ही नहीं कि ये कौन सा एरिया है, इसलिए मैं बता रही हूँ कि इसे बगिया का एरिया बोलते हैं। ये देखिए बकरी अपने बच्चों के साथ बैठी हुई है। <laughs> ये देखिए थोड़ी सी हमने जो सामान लिया था वो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लें। ये हमारी पत्ती ख़त्म हो गई थी चाय की, तब हमने ये एक पैकेट ले लिया। ये हमारा पाउडर है, वो ख़त्म हो गया था। जो हम लोगों का थोड़ा बहुत सामान ख़त्म हो गया था वो हम लोगों ने ले लिया ज़रूरत के हिसाब से। ये देखिए थोड़ा ही सामान ख़त्म हुआ था तो हमने सोचा कि चलो ये ले लेते हैं। जब निकले थे, आज मौसम भी बहुत अच्छा था, धूप भी नहीं थी और हम फ्री भी जल्दी हो गए थे, तभी हमने थोड़ा सा अपना सामान ले लिया। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट Vlog में। अल्लाह हाफिज़।